नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल VISHNU A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज की क्लास में हम ट्रांसलेट करने वाले हैं पंचतंत्र की एक कथा जो कि है द डेड एलिफेंट्स गार्ड, यानी कि मरे हुए हाथी का रक्षक। ये एक बूढ़े लोमड़ी के ऊपर कहानी है। तो यहाँ पर हम देखेंगे स्टोरी को और अच्छे नए नए हमारे यहाँ पर अच्छे अच्छे शब्द हमको सीखने को मिलेंगे, नए नए इंग्लिश के वर्ड सीखने को मिलेंगे और बहुत सारे ग्रामेटिकल पोर्शन होंगे, वो भी आपको साथ ही साथ बताते जाऊंगा। तो जैसे मैंने कहा था आपसे एचडी में आएगी, तो देख सकते हैं आप बहुत ही अच्छे से क्लियर से आपको यहाँ पे स्टोरी दिखेगी। आप लोगों के लिए मेहनत करता हूँ तो प्लीज़ आप इसे लाइक जरूर किया करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की स्टोरी और सबसे पहले आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो देखिए जैसे कि आप देख रहे हैं हेडिंग, इसका टाइटल क्या है स्टोरी की, द डेड एलिफेंट्स गार्ड, मरे हुए हाथी का रक्षक। एलिफेंट्स, देखिए यहाँ पे मैंने जैसे बताया था अपोस्ट्रॉफी ऐसे लगता है तो एस या ई एस का मतलब होता है एलिफेंट्स गार्ड, यानी हाथी का रक्षक। वंस अपॉन अ टाइम, अब आप लोग इतनी स्टोरी पहले भी पढ़ चुके हैं कि आपको समझ आ गया होगा कि वंस अपॉन अ टाइम का मतलब क्या होता है, एक समय की बात है। There lived an old fox, कहीं पर एक बूढ़ा लोमड़ी रहता था। बीइंग ओल्ड, बूढ़े होने के कारण, he had lost some of his teeth, वह अपने कुछ दांत खो गया था। खो गया था मतलब उसने अपने दांत कुछ खो लिया था। लॉस्ट यानी खोना, यानी कि मान के चलिए उसके कुछ दांत टूट गए थे। वन डे, एक दिन, ही वॉज रोमिंग इन, वह in search of food, he was roaming, वह घूम रहा था। रोमिंग यानी घूमना, कहाँ घूम रहा था? इन सर्च ऑफ फूड, भोजन की तलाश में। सर्च यानी तलाश या फिर खोज, ऑफ फूड यानी भोजन की तलाश में। वेन, जब, सडनली अचानक से, ही सॉ अ डेड एलिफेंट, उसने एक मरे हुए हाथी को देखा। सॉ यानी देखा। The old fox was excited, और बूढ़ा लोमड़ी एक्साइटेड हो गया, बहुत ज्यादा खुश हो गया, प्रसन्न हो गया। He ran to the spot, और वह उस जगह पर दौड़ा। रैन, देखिए रन का रैन हो गया पास्ट टेंस, और वो कहाँ दौड़ा? स्पॉट यानी उस जगह पर दौड़ा। वेयर द डेड एलिफेंट ले, जहां पर मरा हुआ हाथी, ले यानी पड़ा हुआ होना, जहां पर मरा हुआ हाथी पड़ा हुआ था। He went around the elephant, वह हाथी के पास गया। अराउंड यानी हाथी के पास जाना। And observe him closely, observe करने आता निरीक्षण करना, उसे बहुत ही अच्छे से, क्लोजली, क्लोजली यानी बहुत पास से, और पास से उसका क्या करने लगा, निरीक्षण करने लगा, उसे अच्छे से देखने लगा। To see whether there were any wounds, कि कहीं उसके शरीर में कोई घाव तो नहीं है। वो उसका शरीर में कोई घाव देखने लगा। On his body, on his body का मतलब देखिए, on his body, on his body का मतलब होता है उसके शरीर पर। ऑन हिज बॉडी यानी उसके शरीर पर। There were any wounds on his body, यहां कहीं पर इसके शरीर पे कोई घाव तो नहीं है, वो घाव देखने गया था। उसके बाद क्या होता है, The old fox then tried to tear the hide of the elephants. The old fox then tried, उसके बाद बूढ़े लोमड़ी ने कोशिश की, ट्राइड यानी कोशिश किया, टीयर द हाइड, टीयर यानी होता है फाड़ना, हाइड यानी होता है खाल, हाइड का मतलब होता है खाल, हाइड का मतलब छिपना भी होता है, लेकिन यहाँ पे हाइड का मतलब हो रहा है खाल, जिसे हम चमड़ा भी कहते हैं। ऑफ द एलिफेंट्स यानी हाथी का, ऑफ द यानी हाथी के खाल को फाड़ने की कोशिश कर रहा था। But it was too thick, लेकिन ये बहुत ज्यादा मोटा था, थिक यानी मोटा, टू थिक यानी बहुत ज्यादा मोटा होना, फॉर हिम यानी उसके लिए बहुत ज्यादा मोटा था, टू इवन बाइट इन टू, एक टुकड़ा के, एक टुकड़े काटने के लिए भी या फिर एक टुकड़े के लिए भी वो बहुत ज्यादा मोटा था। सडनली अचानक से, ही हैड एन आइडिया, उसे एक उपाय सूझा। ही हैड एन आइडिया मतलब उसे एक उपाय सूझा। The old fox sat beside the dead elephant. The old fox sat, बूढ़ा लोमड़ी बैठा, सैट यानी बैठा कहाँ, beside the dead elephant, beside, beside का मतलब होता है बगल में, बिहाइंड यानी पीछे, फ्रंट ऑफ यानी सामने, बिसाइड यानी बगल में, तो बगल में बैठा, किससे बगल में, डेड एलिफेंट, मरे हुए हाथी के बगल में बैठा। And pretended to guard him, और दिखावा करना, प्रिटेंडेड यानी तो दिखावा करना, टू गार्ड हिम, गार्ड यानी रक्षा करना, उसका रक्षा करने का, हाथी की रक्षा करने का वो क्या करने लगा, दिखावा करने लगा। ही वेटेड, वह इंतजार करने लगा, फॉर एन एनिमल, एक जानवर का, टू कम देयर, वहां आने का, वहां पर किसी जानवर के आने का वह इंतजार करने लगा। आफ्टर सम टाइम, कुछ देर के बाद, अ लॉयन केम देयर, वहां एक शेर आया, केम आया, वहां पर एक शेर आया। सैल्यूटेशन, सैल्यूटेशन का सैल्यूट मारना जैसे बोलते हैं हम, सैल्यूट मारना किसी को सलामी देना, तो इसे वहां पे सलामी दे रहा है, अभिवादन जिसे कहते हैं, किसी को नमस्कार करना, तो उसे अभिवादन दे रहा है। सैल्यूटेशंस ओ किंग, हे राजा, said the old fox, said the old fox, बूढ़े लोमड़ी ने कहा। Greeting the lion, greeting, greeting यानी होता है स्वागत करना किसी का, उसे हम ग्रीटिंग कहते हैं, अभिवादन करना, अभिनंदन करना, स्वागत करना, उसे ग्रीटिंग कहते हैं। और लॉयन का क्या, अभिनंदन करने लगा। ही देन सेड सॉफ्टली, इसके बाद उसने बहुत ही मधुरता से कहा, सॉफ्टली यानी बहुत सॉफ्ट यानी मुलायम होता है, बहुत ही एकदम धीमे से, सॉफ्ट यानी धीमे से, बहुत धीरे से बोला, बहुत ही प्यार से बोला। ओ किंग, हे राजा, I have been guarding this elephant, मैं इस हाथी की रक्षा कर रहा हूँ, गार्डिंग I N G लगा है, तो मैं इस हाथी की रक्षा कर रहा हूँ, फॉर अ लॉन्ग टाइम, बहुत देर से। इफ यू विश, यदि आपकी इच्छा हो, इफ यू विश यानी यदि आप चाहते हो, जैसे बोलते हैं आई विश, मेरी इच्छा है, तुम्हारी विश क्या है, तुम्हारी इच्छा क्या है, तो वही विश होता है। तो विश यानी इच्छा, इफ यू विश यदि आपकी इच्छा हो, you may eat him up, आप इसे खा सकते हैं, यू मे, आप इसे खा सकते हैं। जब किसी से आप सकना जा सकता हूँ, खा सकता हूँ। जब किसी बड़े से या किसी से अच्छे से बात करें तो वहाँ पर मे का यूज़ करते हैं। जैसे आई कैन कम इन भी बोल सकते हैं, मैं अंदर आ सकता हूँ, लेकिन यदि हमें आदर से बात करना है तो हम मे लगाते हैं। मे आई कम इन, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? तो यहीं पे के का, कैन का यहाँ पे मे हो गया। तो अब मे यदि किसी को आदर देना चाहते हैं तो मे पूछते हैं। You may eat him up, आप इसे खा सकते हैं। बट आई रिक्वेस्ट यू, लेकिन मैं आपसे निवेदन करता हूँ, रिक्वेस्ट करना निवेदन करना। बट आई रिक्वेस्ट यू, मैं आपसे निवेदन करता हूँ, यू टू आपसे निवेदन करता हूँ, गिव मी अ, मुझे दी, मुझे देंगे, क्या देंगे, small share of it. Small share है, शेयर यानी तो हिस्सा, स्मॉल शेयर है छोटा सा हिस्सा, आप इसका छोटा सा हिस्सा मुझे देंगे, ये मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं। I do not eat the animal killed by someone else, मैं किसी और के द्वारा मारे हुए जानवर को नहीं खाता। आई डू नॉट ईट, मैं नहीं खाता, द एनिमल जानवर को, किल्ड बाय जो मारा गया हो, समवन एल्स किसी और के द्वारा, समवन किसी और के द्वारा, एल्स यानी किसी और के द्वारा मारा गया जानवर को मैं नहीं खाता। सेड द लायन प्राउडली, शेर ने गर्व के साथ कहा, गर्व के साथ कहा कि मैं किसी और के मारा हुआ जानवर को नहीं खाता। उसके बाद देखिए, बट मास्टर, लेकिन उस्ताद, I have not killed this elephant, मैंने इस जानवर को नहीं मारा है। Said the said the old fox, बूढ़े लोमड़ी ने कहा। He died on his own, वह मर गया अपने आप, ऑन हिज ओन यानी अपने आप वह मर गया। द लायन सेड, शेर ने कहा, द लायन सेड, शेर ने कहा, I eat only that animal that I myself have killed, मैं केवल उन्हीं जानवरों को खाता हूं, दैट जिसे कि आई माई सेल्फ मैं स्वयं, हैव किल्ड मैं खुद मारता हूं, मैं अपने मारे हुए जानवर को ही खाता हूं। I am happy to let you have, मैं खुश हूं कि तुम्हारे पास have the whole elephant for yourself, कि तुम्हारे लिए मैं पूरा हाथी छोड़कर जा रहा हूं, तुम्हारे लिए पूरा हाथी है। You will not have wander, you will not have wander, wander यानी होता है घूमना, तुम्हें घूमना नहीं पड़ेगा, तुम्हें घूमना नहीं होगा या नहीं पड़ेगा। इन सर्च ऑफ फूड, भोजन की तलाश में, सर्च यानी तलाश में, फूड यानी भोजन, भोजन की तलाश में तुम्हें घूमना नहीं पड़ेगा। फॉर मेनी मंथ, बहुत महीने, बहुत महीनों तक तुम्हें भोजन की तलाश में नहीं घूमना पड़ेगा। सेइंग दिस, ऐसा कहकर, the lion walk away proudly, और शेर वहां से चला गया, गर्व के साथ वहां से चला गया। उसके बाद देखिए, आफ्टर सम टाइम, कुछ देर के बाद, अ टाइगर केम देयर। अब देखिए tiger, T I G R, तो यहाँ पे आप देखेंगे टाइगर और जो लायन होता है दोनों में अंतर होता है। क्या अंतर होता है? लायन आपको पता है बड़ा बड़ा उसके बाल होते हैं, दाढ़ी होती है और उसके शरीर पे निशान नहीं बना होता। और जो टाइगर होता है, टाइगर यानी बाघ, ये अलग होता है। तो टाइगर के शरीर पे आप देखेंगे धारी बनी हुई होती है। तो दोनों में अंतर है लायन टाइगर में। बहुत से लोग टाइगर को भी शेर कह देते हैं, जबकि दोनों में अंतर है लायन और टाइगर में। टाइगर केम देयर, वहां पर एक बाघ आया। द ओल्ड फॉक्स थॉट, बूढ़ा, बूढ़े लोमड़ी ने सोचा, the tiger is a cunning animal, जो बाघ है वो बहुत ज्यादा कनिंग यानी होता है सातिर, चालाक, चालाक जानवर है। I must get rid of him, मुझे इससे छुटकारा चाहिए। I must get rid of him मतलब मुझे इससे छुटकारा पाना होगा। अदरवाइज नहीं तो he might eat my food, ये मेरा भोजन खा सकता है, मेरा खाना खा सकता है। थिंकिंग दस, ऐसा सोचकर, ही सेड, उसने कहा, ओ टाइगर, हे बाघ, द लायन हैज, शेर ने, जस्ट किल दिस एलिफेंट, अभी अभी इस जानवर को मारा है, इस हाथी को मारा है। ही हैज आस्क्ड मी, उसने मुझे कहा है, me to guard his prey, guard his prey मतलब इस जो शरीर है, हाथी का जो शरीर है, इससे, इसकी रक्षा करने के लिए मुझे कहा है। While he was his bath, जब तक कि, वाइल मतलब जब तक कि, ही हैज हिज बाथ, जब तक कि वो नहाकर नहीं आ जाता, जब तक वो नहाता है तब तक उसने कहा है कि मुझे इस हाथी के शरीर की रक्षा करने के लिए। ओ, ओ मतलब वो शेर एक आवाज निकाल रहा है। I do not like the flesh of elephant anyway, anyway, I do not like, मुझे पसंद नहीं है। फ्लेश यानी होता है मांस, किसका मांस? एलिफेंट एनीवे, हाथी का मांस मुझे पसंद नहीं है। सेड द टाइगर, बाघ ने कहा, एज ही वॉक्ड अवे, ऐसा कहकर वो भी वहां से चला गया। आफ्टर सम टाइम, कुछ देर के बाद, अ मंकी केम देयर, वहां एक बंदर आया। आह, a monkey's teeth are very strong, बंदर का दांत बहुत मजबूत होते हैं। Said the old fox to himself, himself यानी स्वयं से, खुद से। मंकी ने ब-, जो, सॉरी, ये जो लोमड़ी है अपने आप से कह रहा है कि बंदर के दांत बहुत ज्यादा मजबूत होते हैं। समवॉट एक्साइटेड, कुछ एक्साइटेड होकर, कुछ बहुत ज्यादा, अ, प्रसन्न होकर, आई मस्ट आस्क, मैं तुमसे पूछता हूं, अ, मैं पूछना चाहूंगा, हिम टू, उससे, बाइट, बाइट यानी होता है काटना, into the thick hide of this dead elephant, इस मरे हुए हाथी के हाइड यानी जैसे बताया था खाल को, खाल को काटने के लिए मैं उससे पूछूंगा। मस्ट आस्क मतलब मुझे इससे पूछना ही होगा, अ, मरे हुए हाथी के खाल को फाड़ने के लिए। अब उसके बाद देखिए, the old fox said to the monkey, बूढ़े लोमड़ी ने बंदर से कहा, वेलकम फ्रेंड, स्वागत है दोस्त, you appear to be very hungry, तुम बहुत ज्यादा भूखे दिख रहे हो। हंग्री, अपेयर, अपियर मतलब होता है दिखना, क्या दिख रहे हो? बहुत ज्यादा भूखे दिख रहे हो। कम आओ, let's realise the flesh of this elephant, यहां पर आओ और हाथी के फ्लेश यानी मांस का मजे उल-, मजे लो, स्वाद लो। रिलाइज यानी उसका मजे लेना, अ, स्वाद लेना।
The lion who killed, जिस शेर ने इसे मारा है, दिस एलिफेंट, इस हाथी को जिस शेर ने मारा है, has gone to have a bath, वह कहाँ गया है, नहाने के लिए गया है। He has asked me to guard, उसने मुझे सुरक्षा करने के लिए कहा है, गार्ड यानी सुरक्षा करना, उसने मुझे सुरक्षा करने के लिए कहा है। दिस एलिफेंट, इस हाथी का मुझे उसने सुरक्षा करने के लिए कहा है। The lion won't be here, हाथी, अ, शेर यहाँ पर नहीं है या नहीं आएगा। बिफोर लॉन्ग, लॉन्ग यानी बहुत समय, बिफोर लॉन्ग यानी बहुत समय, बहुत समय तक यहाँ पर शेर अब नहीं आएगा, बहुत देर के बाद आएगा। मीनवाइल, तब तक तुम, यू कैन, तुम क्या कर सकते हो, enjoy eating this elephant, enjoy मजे ले सकते हो, इस हाथी को खाकर मजे ले सकते हो। उसके बाद ओ नो, अरे नहीं, सेड द मंकी, बंदर ने कहा, आई डेयर नॉट टेक, मेरी हिम्मत नहीं है, टेक यानी लेना, इवन अ लिटिल फ्लैश, छोटे से भी मांस का, आई डू नॉट टेक, छोटे भी मांस को लेने का, फ्रॉम द लायंस प्रे, शेर के शिकार का, प्रे यानी उसका शिकार, शेर के शिकार का छोटा सा भी मांस का टुकड़ा मैं ले नहीं सकता, ये मेरी हिम्मत नहीं है, डेयर यानी ना हिम्मत होना। I do not want to be killed, मैं मरना नहीं चाहता, आई डू नॉट वांट यानी चाहना, टू बी किल्ड यानी मरना नहीं चाहता, by the lion, by the lion मतलब शेर के द्वारा मैं मरना नहीं चाहता। आई एम गोइंग अवे, मैं दूर जा रहा हूं या फिर मैं भाग रहा हूं। उसके बाद देखिए, but you can at least have a bite, लेकिन को, लेकिन तुम एक टुकड़ा तो ले सकते हो, said the old fox trying to convince the monkey. Convince यानी होता है मनाना, और बंदर को वो मनाने लगा कि तुम यू कैन ईट मतलब तुम खा सकते हो, हैव अ बाइट, एक छोटा सा टुकड़ा तुम खा सकते हो। आई विल कीप वॉच, मैं देखता रहूँगा। आई विल वार्न यू, मैं तुम्हें वार्न कर दूँगा, वार्न यानी चेतावनी देना, मैं तुम्हें चे-, चेतावनी दे दूँगा, मैं तुम्हें बता दूँगा। एज सुन एज, जल्दी से जल्दी, I see the lion coming here, जैसे ही शेर यहाँ पर आता है, जैसे ही मैं शेर को यहाँ पे आते हुए देखूँगा, मैं तुम्हें वार्न कर दूँगा। डोंट वरी, चिंता मत करो। इंजॉय योर सेल्फ, अपना मतलब स्वयं में मजे लो, खुद, खुद से मजे लो। इंजॉय योर सेल्फ मतलब खुद मजे लो। Eating the tasty flesh of the elephant, eating यानी, अ, खाना, किससे खाना, eating the elephant, flesh of elephant, हाथी के मांस को खाने का मजा लो, तुम एंजॉय करो। The monkey bite into the elephant's hide, और मंकी क्या करता है, बाइट यानी काटना, कहाँ पर काटता है, एलिफेंट्स हाइड, हाइड यानी उसके खाल पर, अ, हाथी के खाल को वो काटता है। एंड टोर इट ओपन, और उसे फाड़ देता है। टोर करना, देखिए नया सीखने को मिला, टोर यानी होता है फाड़ना, टी ओ आर ई, टोर यानी फाड़ना, और उसे फाड़कर खोल देता है।
As he was about to take a bite, as he was जैसे ही वो क्या करने वाला था, about to take a bite, एक टुकड़ा लेने ही वाला था। द ओल्ड फॉक्स सेड, बूढ़े लोमड़ी ने कहा, रन फ्रेंड रन, दौड़ो दोस्त दौड़ो, the lion is coming back, शेर वापस आ रहा है, ऐसे उसे झूठ बोल देता है। The monkey jumped on to a tree, और बंदर पेड़ पर कूद जाता है। टू सेव हिज लाइफ, अपनी जान बचाने की, लाइफ यानी जीवन बचाने के लिए, हिम यानी अपना खुद का, हिज लाइफ यानी खुद का life. He then jump from, और उसके बाद वो क्या किया, जंप, जंप यानी कूदा, कहाँ कूदा, from one tree to another, one tree to another, another यानी एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर, अनादर यानी दूसरा, एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर कूदने लगा। एट लास्ट, और अंत में, डिसअपियर्ड, डिसअपियर्ड मतलब होता है, अ, खो जाना, लुप्त हो जाना, गायब हो जाना, गुम हो जाना, और वो लुप्त हो गया, गा-, गायब हो गया, कहां से गायब हो गया, into the thick bushes. Thick thick क्या होता है, मोटा या फिर घना, और यहाँ पे बसेस का मतलब यहाँ पे होगा, बसेस का मतलब होता है झाड़ी, थिक बसेस यानी बहुत घनी झाड़ियों में वो क्या हो गया, गुम हो गया, छुप गया, छिप गया। The old fox was feeling very proud, और जो बूढ़ा लोमड़ी था अपने आप में बहुत गर्व महसूस करने लगा। ऑफ हिज क्लेवरनेस, अपनी चतुराई पर, अपनी चालाकी पर बहुत ज्यादा घमंड करने लगा, गर्व महसूस करने लगा। As he was about to take a bite, और जैसे ही वो, अ, एक टुकड़ा लेने ही वाला था, ऑफ द एलिफेंट्स फ्लेश, हाथी के मांस का एक टुकड़ा लेने ही वाला था, ही हियर्ड अ वॉइस, उसने एक आवाज सुनी, हियर्ड यानी सुनी, क्या सुने, एक वॉइस यानी आवाज, सेइंग कहते हुए, run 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 away friend, दौड़ो दौड़ो दोस्त। इसके बाद देखिए क्या हुआ, the old fox turn around, और बूढ़ा लोमड़ी घूम गया, टर्न अराउंड मतलब घूमना, घूम गया। He saw another, he saw another, और उसने क्या देखा, अनादर यानी दूसरा, यंग यानी जवान, हेल्दी यानी स्वस्थ, एंड स्ट्रांग, स्ट्रांग यानी मजबूत, फॉक्स, और उसने एक जवान, मजबूत, हेल्दी, स्वस्थ, अ, लोमड़ी को देखा, स्टैंडिंग बिफोर हिम, अपने पीछे, जैसे पलट के देखा तो अपने पीछे उसने क्या देखा, बहुत ही जवान, तंदुरुस्त, ताकतवर, उसने एक लोमड़ी, जवान लोमड़ी को देखा। The old fox did not feel like, और जो बूढ़ा लोमड़ी था वो क्या पसंद नहीं कर रहा था, लीविंग द एलिफेंट, हाथी को छोड़ना, लीव यानी होता है छोड़ना, हाथी को छोड़ना नहीं चाह रहा था, लाइक यानी चाहना, पसंद करना, गोइंग अवे यानी दूर जाना, हाथी को छोड़कर दूर जाना वो लोमड़ी पसंद नहीं कर रहा था। He looked at the young fox, और उसने जवान लोमड़ी को देखा, एंड हाउल्ड और क्या करने लगा, हाउल्ड, एक बार इसको आपको दिखाता हूं अच्छे से, एंग्रीली, हाउल्ड एंग्रीली, एंग्रीली मतलब होता है गुस्से से, और ये जो हाउल्ड होता है लोमड़ी का आवाज को हम हाउल्ड कहते हैं, जैसे कुत्ते के आवाज को बार्क कहते हैं, बार्क यानी भौंकना, तो हाउल्ड यानी होता है लोमड़ी की आवाज को हाउल्ड कहते हैं। एंग्रीली, एंग्रीली यानी गुस्से से वो हाउल करने लगा। The two foxes began to fight, और दोनों लो, लोमड़ी के बीच में क्या हो गया, लड़ाई शुरुआत हो गई। लड़ाई की बिगन यानी होता है शुरुआत होना, लड़ाई शुरू हो गई। विथ ईच अदर, एक दूसरे के साथ। It was a fight to the finish, उसके बाद लड़ाई क्या होने, क्या होने लग गया, खत्म हो गया। द ओल्ड फॉक्स, बूढ़ा जो लोमड़ी था, हाउएवर जैसे तैसे, could not bear the bites of the young fox. Could not bear, bear का मतलब यहाँ पे बेयर यानी वैसे भालू होता है, लेकिन ये बेयर का मतलब सहन करना, वो सहन नहीं कर पा रहा था। क्या नहीं सह पा रहा था, bites of the young fox, जवान लोमड़ी के जो वो काटता है, वो जो काट रहा था उसे वो सहन नहीं कर पा रहा था। एट लास्ट, और अंत में, he had to escape, he had to escape मतलब उसे क्या करना पड़ा, छोड़ना पड़ा। स्केप करना यानी होता है, स्केप करने का मतलब होता है छोड़ना। टू सेव हिज लाइफ, अपने जान को बचाने के लिए। उसके बाद वो क्या कहता है, I don't like the flesh of a dead elephant. I don't like, मुझे पसंद नहीं है, the flesh of a dead elephant. Dead elephant यानी मरे हुए हाथी का फ्लेश यानी मांस, मरे हुए हाथी का मांस मुझे पसंद नहीं है। क्राइड द ओल्ड फॉक्स, और बूढ़ा लोमड़ी चिल्लाने लगा, क्राइड यानी चिल्लाने लगा, as he was running away, और वो दौड़ता गया, दौड़ते दौड़ते वो चिल्लाने लगा कि मुझे मरे हुए हाथी का मांस पसंद नहीं है। तो इस प्रकार से ये स्टोरी थी, ये स्टोरी खत्म हुई। कैसे लगी आपको स्टोरी, जरूर लाइक करेंगे। बहुत सारे हमें इसमें नए नए शब्द सीखने को मिला, जैसे कि ले यानी पड़ा हुआ, ऑब्जर्व यानी निरीक्षण करना, वाउंड्स यानी घाव, हाइड यानी खाल, प्रिटेंड यानी होता है दिखावा करना, सैल्यूटेशन मतलब अभिवादन करना, नमस्कार करना, ग्रीटिंग यानी होता है स्वागत करना, और कनिंग यानी होता है शातिर या फिर चालाक। उसी प्रकार से गेट राइट ऑफ देम का मतलब होता है उससे छुटकारा पाना, फ्लैश यानी होता है मांस, टोर यानी होता है फाड़ना, और थिक बसेस मतलब होता है घनी झाड़ी, या बेर यानी होता है सहन करना। इस प्रकार से बहुत सारे हमें नए नए यहाँ पे शब्द का मीनिंग हमें, वर्ड्स के मीनिंग हमें जानने को मिले और बहुत सारे कुछ हमें उस बहुत नए नए चीज़ भी सीखने को मिला। तो बताएंगे आज की क्लास कैसे लगी, थोड़ी भी पसंद आई हो तो जरूर लाइक करेंगे, बहुत मेहनत से बनाता हूँ वीडियो आप लोगों के लिए, शेयर जरूर करें ताकि सबको इसका फायदा मिल सके। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।